आज हम बात करते हैं कि आप मेडिसिन को एक्सपोर्ट इंडिया से कैसे कर सकते हैं, उसके लिए क्या क्या ज़रूरी है, क्या क्या रिक्वायरमेंट्स रहेगी। सबसे पहले आपको एक्सपोर्ट शुरू करने से पहले क्या ज़रूरी रहेगा उनके बारे में बात कर लेते हैं। आपको दोनों ही कंट्रीज़ में जहां से आप एक्सपोर्ट कर रहे हैं या जहां पे आप एक्सपोर्ट करने जा रहे हैं, उन दोनों के लाइसेंसिंग और प्रोसीजर और एक्ट की अच्छी जानकारी होना ज़रूरी है। इंपोर्टिंग कंट्री के बारे में अगर बात करें तो आपको क्या क्या ज़रूरी है, आपको रजिस्ट्रेशन प्रोसेस, आप वहाँ पे अपने प्रोडक्ट को कैसे रजिस्टर कराएंगे ये जानना बहुत ज़रूरी है। उसके अलावा वहाँ पर रेगुलेटरी रिक्वायरमेंट्स क्या रहती है, आपको क्या क्या प्लांट स्पेसिफिकेशन होना चाहिए, WHO GMP होना चाहिए या क्या क्या रहेगी वो जानना ज़रूरी है। वहाँ पे आपको डिस्ट्रीब्यूटर्स या इंपोर्टिंग एजेंट कैसे मिलेगा इसके बारे में जानना बहुत ज़रूरी है, जिसके थ्रू आप एक्सपोर्ट करेंगे। वहाँ पे अपने प्रोडक्ट को प्रमोट कैसे करेंगे, मार्केट कैसे करेंगे या वहाँ का डिस्ट्रीब्यूशन चैनल कैसा है, कैसे डिस्ट्रीब्यूट करेंगे ये भी जानना बहुत ज़रूरी है। वहाँ पे अपने प्रोडक्ट की Custom Clearance कैसे कराएंगे इसके बारे में जानना ज़रूरी है। आपका एजेंट भी ये काम कर सकता है। ओरिजिन कंट्री, जैसे जहाँ से हमें एक्सपोर्ट करना है उसके बारे में क्या क्या रहेगा, वहाँ पे आपको Export Permission या अप्रूवल या NOC कह सकते हैं हम कैसे लेनी है। इंडिया के लिए DCGI drug controller general of India आपको अप्रूवल या परमिशन देगा एक्सपोर्ट के लिए। रेगुलेटरी रिक्वायरमेंट्स क्या रहते हैं, क्या लाइसेंसिंग रहते हैं यहाँ पे मैन्युफैक्चरिंग करने के लिए, वो जानना बहुत ज़रूरी है। Dossier कैसे तैयार किया जाता है, क्या क्या फॉर्मेलिटीज होती है Dossier के लिए, आपको ट्रांसपोर्टेशन और शिपमेंट में क्या क्या ज़रूरी पड़ेगा ये जानना ज़रूरी है। आप इंडिया से कैसे Custom Clearance कर सकते हैं, क्या एजेंट रखना पड़ेगा या आप खुद करेंगे, ये सब जानना बहुत ज़रूरी रहता है। अब बात करते हैं रिक्वायरमेंट्स की। किसी भी फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट को या मेडिसिन को अगर आप इंडिया से एक्सपोर्ट करना जा रहे हैं तो आपको क्या क्या ज़रूरत पड़ेगी उसके लिए। हम मान चुके हैं कि आप एक कंपनी सेटअप कर चुके हैं, आप Company Registration करा चुके हैं या मार्केटिंग कंपनी या मैन्युफैक्चरिंग कंपनी जो भी आप करना चाहते हैं वो कर चुके हैं। इसके बाद एक्सपोर्ट के लिए क्या क्या ज़रूरी रहेगा वो बात करते हैं। Importer Exporter Code Number, ये बहुत ज़रूरी होता है, इसके बिना आप इंपोर्ट एक्सपोर्ट इंडिया से नहीं कर सकते। प्लांट में क्या ज़रूरी है, किसी Concerned Authority से आपको सर्टिफाइड लेना है, WHO GMP होना चाहिए। Distributor या एजेंट आप इंपोर्टिंग कंट्री में आप कैसे चुनेंगे, किसी फॉरेन कंट्री में Dossier कैसे तैयार करेंगे, रजिस्ट्रेशन अपने प्रोडक्ट का कैसे कराएंगे, दूसरी उसमें किस फ्रेट कैरियर के द्वारा, किस ट्रांसपोर्ट के द्वारा आप भेजेंगे यह है, और कैसे आपको परमिशन लेनी है DCGI से, ये ज़रूरी है। कस्टम को क्लियरेंस कैसे कराएंगे दोनों कंट्रीज़ में, ये रिक्वायरमेंट्स रहेगी। अब इनको डिटेल में हम अभी करते हैं डिस्कस। Importer Exporter Code पहले हम डिस्कस कर रहे हैं, आपको कैसे मिल जाता है, कैसे आपको लेना पड़ता है। Director general of foreign trade department की वेबसाइट पे जाकर ऑनलाइन आपको अप्लाई करना पड़ता है Importer Exporter Code के लिए। उसके बाद डिपार्टमेंट आपको 10 करैक्टर्स का अल्फ़ा न्यूमेरिक नंबर देता है, जिसको हम Importer Exporter Code कहते हैं।
ये आप dgfc.go.in website पे जाकर अप्लाई कर सकते हैं या अपने CA या किसी एजेंसी के थ्रू आप अप्लाई करा सकते हैं। WHO GMP certified या Concerned Authority का Certified Plant के बारे में बात करते हैं। Mostly country WHO GMP certified plant को ही मान्यता देती है अपने यहाँ पे मेडिसिन एक्सपोर्ट करने के लिए, उसके बिना आप अप्लाई नहीं कर सकते। उसके अलावा कुछ कंट्री जो होती है जैसे USA के लिए USFDA चाहिए, यूरोपियन कंट्री के लिए UFDA department से अप्रूव्ड चाहिए प्लांट, तो उसके हिसाब से आपको कराना पड़ता है। अगर आप मार्केटिंग कंपनी हैं तो आप मैन्युफैक्चरिंग प्लांट जहाँ से आपको मैन्युफैक्चरिंग करानी है वो ढूंढेंगे। मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है तो आपको अपना प्लांट अप्रूव कराना पड़ेगा। आप Distributor एजेंट कैसे ढूंढेंगे फॉरेन कंट्री में या वहाँ पे अपना रजिस्टर्ड ऑफिस कैसे बनाएंगे, ये बहुत ज़रूरी है। ज़्यादातर स्मॉल और माइक्रो साइज कंपनियाँ Distributor या इंपोर्टिंग एजेंट के थ्रू ही काम कर सकती है, ना तो वो ज़्यादा खर्च कर सकती है ना मार्केटिंग एक्सपेंसेस कर सकती है, तो उनके लिए ज़्यादा ईजी रहता है कि वो किसी इम्पोर्टिंग एजेंट को वहाँ पे हायर कर ले या उनको मिल जाए जिसके थ्रू वो कर सकते हैं। अगर आप अपना खुद का सेटअप करना चाहते हैं तो वहाँ आपको अपनी कंपनी रजिस्टर्ड करानी पड़ेगी वहाँ के रूल्स और रेगुलेशन के हिसाब से। Dossier उसके बाद आपको तैयार करना पड़ता है, जो दोनों ही कंट्रीज में बहुत ज़रूरी रहेगा प्रोडक्ट रजिस्ट्रेशन के लिए या अप्रूवल के लिए। Dossier हम किसको कहते हैं, वो आपके पर्टिकुलर मेडिसिन के लिए हर चीज़ उसमें होगी, क्या ओरिजिन है, क्या नेचर है, केमिकल नेचर, प्रॉपर्टीज, ये सब कुछ उसी में रहेगा। एक पर्टिकुलर पूरा डॉक्यूमेंट्स होता है जो एक मेडिसिन को पूरी तरह डिटेल में समझाता है। रजिस्ट्रेशन इंपोर्टिंग कंट्रीज में आप कैसे प्रोडक्ट का रजिस्ट्रेशन करेंगे, अगर आप कोई एजेंट या Distributor ढूंढ रहे हैं तो वो ये सब कुछ आपके लिए कर देगा। हर कंट्री के अपने नॉर्म्स होते हैं वहाँ पे रजिस्ट्रेशन के, वहाँ पे मैन्युफैक्चर करने के, मेडिसिन डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए, ये सब कुछ ज़रूरी रहेगा। आपको प्रोडक्ट रजिस्टर कराना बहुत ज़रूरी है किसी भी कंट्री में इंपोर्ट करने के लिए। अगर आपका एजेंट है तो वो ये सारा काम कर सकते हैं, लेकिन अगर आप खुद का रजिस्ट्रेशन ऑफिस वहाँ पे खोल के ये कर रहे हैं तो आपको खुद करना पड़ेगा सारा काम। DCGI से आप कैसे अप्रूवल लेंगे? वैसे तो हमारा जो मेडिसिन का एक्सपोर्ट है वो फ्री ट्रेड लाइसेंस के अंतर्गत आता है, लेकिन मेडिसिन के केस में आपको अप्रूवल परमिशन या NOC DCGI से लेना ज़रूरी होता है, जो कि एक साल के लिए वैलिड होता है। उसके बाद आप रिन्यू करा सकते हैं, फर्दर आप हर साल रिन्यू करा सकते हैं और एक्सपोर्ट को कंटिन्यू रख सकते हैं। अब Freight Forwarder Agencies या एजेंट जो आपका मटीरियल आपसे लेके इम्पोर्टर तक पहुंचाएगी, उसका सिलेक्शन करना, उसको चूज करना बहुत ज़रूरी है। आपको कहीं से भी मेडिसिन लेना है जहाँ से आप वो कर रहे हैं, उसको इम्पोर्टिंग कंट्री तक पहुँचाना एक बहुत बड़ा काम होता है। यह जानना बहुत ज़रूरी है कि आप कैसे किस शिपमेंट से एयर के द्वारा या शिप के द्वारा या रेल के द्वारा पहुंचाएंगे। Indian Trade Classification के बारे में जानेंगे। हर प्रोडक्ट का अपना अलग अलग कोड होता है, वो एक डीप, बहुत ही डीप होता है। वैसे तो 2, 4, 6 या 8 डिजिट का होता है, हर कंट्री में वेरी करता है, लेकिन जो इंटरनेशनल स्टैंडर्ड का होता है वो 6 का होता है। इंडियन जो कोड होता है वो 8 डिजिट्स का होता है। इंटरनेशनल कोड का आप www.wcomd.org से कर सकते हैं। इंडियन के लिए आप dgft.go.in पे जाके डाउनलोड कर सकते हैं। Custom Clearance के लिए आपको क्या क्या ज़रूरी रहेगा, अब उसके बारे में थोड़ा डिस्कस कर लेते हैं। आपको Custom Clearance दोनों ही कंट्रीज में ज़रूरी रहेगी। यहाँ से एक्सपोर्ट करेंगे तो इंडिया का Custom Clearance कराना पड़ेगा, वहाँ पे इंपोर्ट होगा तो वहाँ का रहेगा। आप खुद भी कर सकते हैं या किसी अथोराइज्ड एजेंट को भी उसके लिए कर सकते हैं। हम यही एडवाइस करेंगे कि आप किसी एजेंट को करिए, अगर आप शुरुआत में हैं तो वो आपके लिए ज़्यादा ज़रूरी रहेगा, ज़्यादा ईजी रहेगा प्रोसेस। मैंडेटरी डॉक्यूमेंट्स क्या रहेंगे इंडिया से एक्सपोर्ट करने के लिए? सबसे पहले जो रहता है उसमें क्या क्या रहता है, bill of landing, airways bill, lottery bill, मतलब ट्रांसपोर्ट का जो भी रिसिप्ट रहेगी कि आप माल इससे लेके आप वहाँ तक पहुँचा देंगे। इनवाइस रहेगा, पैकिंग डिटेल, आपका कमर्शियल इनवाइस, उसमें आपको क्या क्या पैकिंग लिस्ट है वो सारी लग जाएगी साथ में। और थर्ड नंबर पे जो आता है वो शिपिंग बिल आता है, बिल ऑफ एक्सपोर्ट या postal bill let export order होता है। ये तीन चीज़ें तो इसेंशियल रहेगी। उम्मीद करते हैं आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। आप हमें pharmafranchisehelp@gmail.com पर लिख सकते हैं किसी भी क्वेरी और सजेशन के लिए। हमारी वेबसाइट पर भी आप विजिट कर सकते हैं pharmafranchisehelp.com पे। Thanks.